Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, मैं आज आपके लिए बहुत ही कमाल की रेमेडी लेकर आई हूँ, जो कि आपके बालों को तो जड़ से काला करेगा ही करेगा, साथ ही साथ ये आपके बालों को बनाएगा एकदम घना, मज़बूत और डैंड्रफ की प्रॉब्लम से भी ये छुटकारा दिलाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना कोई भी टाइम वेस्ट किए। और हाँ फ्रेंड्स, मेरी आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप फटाफट से इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपनी फैमिली, फ्रेंड्स, रिलेटिव सभी सोशल मीडिया में सभी जगह। और अगर न्यू है तो फटाफट से सब्सक्राइब कीजिए विद बेल आइकन, क्योंकि मेरी ऐसी ही आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको रेगुलर मिलती रहे। तो चलिए अब हम अपनी वीडियो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। आजकल के टाइम में सभी लोगों को प्रॉब्लम है बालों के सफ़ेद होने के लिए, इसलिए वो हेयर कलर लगाते हैं जो कि उनकी स्किन के लिए काफ़ी हार्मफुल है। अभी वो लगा लेते हैं तो उनको पता नहीं लगता कि उनको क्या-क्या रिएक्शन हो सकते हैं, मगर जैसे ही आपकी एज बढ़ती जाती है वैसे ही आपको प्रॉब्लम स्किन से रिलेटेड स्टार्ट हो जाती है। तो इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा आपने क्या करना है, नेचुरल चीज़ें यूज़ करनी है जिसका कोई भी साइड इफेक्ट ना हो। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। अपनी रेमेडी में बता दूँ आपको कैसे बनानी है। तो इसके लिए आपको कोई भी बर्तन लेना है, कोई भी कढ़ाई ले लीजिए, नॉन स्टिक वगैरह कुछ भी चलेगा, मगर आप लोहे का लेंगे तो बेस्ट है। तो यहाँ पर मैंने लोहे की कढ़ाई ले ली है और ये जो जंग लगा रहता है ना, इसको ऐसे ही रहने दीजिए, क्योंकि ये जो जंग है ये आपके बालों को ब्लैक करने में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा पहुँचाता है, काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे इससे, आपको डबल रिजल्ट मिलेगा। और यहाँ पर मैंने डाल दिया है मेहंदी पाउडर। अगर आप मेहंदी पाउडर यूज़ नहीं करना चाहते तो उसका ऑप्शन भी मैं आपको दे देती हूँ। तो आप इसकी जगह शिकाकाई पाउडर नहीं तो आंवला पाउडर यूज़ कीजिए, बेस्ट है आपके बालों के लिए। तो यहाँ पर मैंने मेहंदी पाउडर डाल दिया और उसको लो फ्लेम में अच्छी तरह से इसको पका लूँगी, इसका रंग काला होने तक, ताकि आपके बालों को और अच्छे कलर दे। और फिर मैंने इसमें डाल दिया भृंगराज पाउडर, यह आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छा है, आप इसको डाल दिए। आपके पास जो भी पाउडर अवेलेबल है आप डाल सकते हो, इसमें कोई भी इशू नहीं है कि आपने यही डालना है। इसीलिए मैं आपको साथ ही साथ ऑप्शन भी दे रही हूँ, क्योंकि कई लोगों के पास क्या होता है कि कई पाउडर होते हैं और कई नहीं, तो इसलिए मैंने यहाँ पे भृंगराज पाउडर डाला और साथ ही आपको बता दिया कि आपने क्या-क्या डालना है, क्या आपके पास अवेलेबल है वो भी आप डाल सकते हो, जो भी अवेलेबल है। तो इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए आपने पकाना है, क्योंकि कोई इसका लम्स ना रह जाए, कोई गांठ ना रह जाए, इसलिए इसके बीच-बीच में आपने दबाते रहना है और इसको ब्राउन होने तक हल्का काला कलर, एकदम जलाना नहीं है, ध्यान रखिएगा, आपने बीच-बीच में हिलाते रहना है। सिम गैस पर, गैस तेज़ नहीं कीजिएगा, फ्लेम इसके हाई नहीं करनी।
सिम गैस में हमने इसको पका लेना है अच्छी तरह तक। जब ये अच्छी तरह से पक जाए तो अब आपने क्या करना है, इसमें डाल देना है पानी। अगर आप पानी नहीं यूज़ करना चाहते तो आप कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हो, ये भी मैं आपको ऑप्शन दे देती हूँ, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि अगर हाँ ठंड का मौसम है, आप पानी नहीं अपनी बालों में लगाना चाहते तो आप मेहंदी के साथ कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। और सिर्फ आपने कोकोनट ऑयल ही यूज़ करना है क्योंकि इसमें हमने भृंगराज पाउडर डाला है। अगर आप सिर्फ मेहंदी यूज़ कर रहे हो तो आप सरसों का तेल यानी कि मस्टर्ड ऑयल डाल सकते हो, नहीं तो सिर्फ आपने कोकोनट ऑयल डालना है। और यहाँ पर मैंने वैसे डाला है पानी, आप पानी भी डाल सकते हो, कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हो, कोई इशू नहीं है इसका, कुछ भी डाल सकते हो आप अपने अकॉर्डिंग, जो भी आपको कंफर्ट लगे। तो वो डालने के बाद आपने अच्छी तरह से इसको पकाना है। अगर आप ऑयल डालोगे तो आपको मैं ये भी बता दूं, अगर आप ऑयल डालते हो ना तो आपने ओनली फाइव मिनट पकाना है, ऑयल को बॉयल करके जलाना नहीं है, एकदम सेम गैस पे पकाना है। और अगर आप पानी डालते हो तो आपने at least ten to fifteen minute आपने इसको अच्छी तरह से पकाना है, एकदम अच्छी तरह से बॉयल आने तक। तो जैसे ही ये बॉयल होना स्टार्ट हुआ तो इसमें हमने डाल देना है गुड़हल के पत्ते और फ्लावर। ये मैंने एक दिन पहले निकाल लिए थे और ये सूख गए थे थोड़े, तो नो इशू, आप फ्रेश भी डाल सकते हो और सूखे हुए हैं तब भी डाल सकते हो, दोनों रिजल्ट आपको एक ही देगा। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया। ये आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, आपके बालों को जड़ से काला करता है, मजबूत बनाता है, लंबा घना करता है और डैंड्रफ की प्रॉब्लम को भी दूर करता है। और इसमें जो मैंने मेहंदी डाली है ये आपके बालों को तो नेचुरल कलर देगा ही देगा। वैसे इसमें जो भी मैंने चीज़ें डाली है सभी आपके बालों को नेचुरल कलर देंगे, कोई भी केमिकल नहीं डाला। और जो भृंगराज पाउडर डाला है वो भी आपके बालों के लिए क्या कहने, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा। इन सब का कॉम्बिनेशन आपको एक स्ट्रॉन्ग कॉम्बिनेशन देता है आपके बालों को अच्छी तरह से काला करने के लिए, जड़ से काला करने के लिए और उसको लंबा घना बनाने के लिए। ये सभी एक पावरफुल कॉम्बिनेशन बनाते हैं और इसको अच्छी तरह से बॉयल कर लेना है। और हाँ, मैंने आपको पहले ये बताया ही है, जब आप इसको यूज़ करोगे, ऑयल यूज़ करोगे इस पर, तो आपने ज़्यादा पकाना नहीं है, आपने सिर्फ पाँच मिनट तक ही पकाना है गैस पर। अगर आप डायरेक्ट ऑयल को बॉयल नहीं करना चाहते तो आप डबल मेथड बॉयलर का भी हेल्प ले सकते हो, नहीं तो आप इसको एक कांच के कांच के जार में डालकर सनलाइट में पका लीजिए। ये भी बहुत ही अच्छा तरीका है अगर आप बॉयल नहीं करना चाहते। वैसे तो मैंने इसे पानी डाला, आप भी पानी डाल के ट्राई कीजिए ना, तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा इसका। अगर आप जैसे कि ठंड होती है तो हम आ, पानी यूज़ नहीं करना चाहते, अपने बालों पर ऑयलिंग करना चाहते हैं, तो आप ऑयल को यूज़ कीजिए इसमें और उसको छान लीजिए, स्ट्रेन कर लीजिए सेपरेट और उसको यूज़ कीजिए बिना कोई भी परेशानी के।
और आपको ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको इसका क्या रिजल्ट मिला, कैसा मिला। और ये देखिए ये बॉयल हो चला है, इसमें पानी डाला था मैंने, तो ये अच्छी तरह से बॉयल हो गया। जब तक इसका इन्फ्यूजन पूरा आ ना जाए, अपने सिप, आ, सिम गैस पर 10 से 15 मिनट तक अच्छी तरह से बॉयल करना है। इसका पानी हाफ से भी कम हो जाए तब तक के लिए, क्योंकि हमने इसको एक थिक पेस्ट बनाना है। तो देखिए ये बॉयल हो चुका है। तो दोस्तों अब आपने यहाँ पे डालना है अपना मेन इंग्रेडिएंट जो कि है कत्था पाउडर। यहाँ पे मैंने ब्राउन कत्था लिया था, जिसको कि हम मैंने तवे पर अच्छी तरह से रोस्ट कर लिया था, ब्लैक बना दिया था, क्योंकि मुझे ब्लैक कत्था पाउडर नहीं मिला था, क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है ब्लैक कत्था मिलने में। मैंने काफ़ी इसको ढूंढा मगर नहीं मिला, तो मैंने ब्राउन कत्था ही लेकर इसको अच्छी तरह से रोस्ट कर लिया और इसको बना दिया ब्लैक कत्था। तो यू आप यूज़ कर सकते हो, इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो आपने इसको थोड़ा सा डालना है, आ, दो चुटकी बहुत है आपके बालों के लिए। ये आपके बालों को नेचुरल ब्लैक कलर देगा। अगर अपने बालों को आप ब्राउन करना चाहते हो तो आप ब्राउन कत्था डालिए, बहुत ही अच्छा तरीका है ये अपने बालों को नेचुरल वे से ब्लैक करने का। तो दोस्तों आपको लग रहा होगा ना मैं कितना ज़्यादा बोलती हूँ, तो आप सबको समझाने के लिए ज़्यादा बोलना ही पड़ता है। और हाँ, लाइक कीजिए जल्दी से अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, सब्सक्राइब कीजिए अगर न्यू है तो विथ बेल आइकन, और शेयर कीजिए अपनी फैमिली फ्रेंड्स सारे सोशल मीडिया में, बस शेयर करते जाइए दोस्तों। आपके ये छोटे छोटी सी हेल्प बहुत ही मेरे लिए इम्पॉर्टेंट रखती है। आ, ये देखिए अब मैंने इसको स्टेन कर लिया है अच्छी तरह से। आपने इसको स्टेन कर लेना है इन सबको करने के बाद। तो स्टेन करके देखिए ये हमारा कितना थिक लिक्विड तैयार है आपके बालों के लिए, जो कि आपके बालों पे टपकेगा भी नहीं और अच्छी तरह से ये लेयर बना देगा आपके बालों पर और आपके बालों को नेचुरल वे से काला करेगा। तो इसमें अब हमने डालना है, आ, बता दूं? <laughs> चलिए बता ही देती हूँ। इसमें आपने डालना है एलोवेरा जेल। आप चाहो तो पत्ते वाला भी यूज़ कर सकते हो, नहीं तो वो लिक्विड होता है, तो ये और हमारा लिक्विड हो जाएगा, हमारा जो भी इंग्रेडिएंट रेडी हुआ है बालों के लिए। तो ये लिक्विड ना हो इसलिए मैंने यहाँ पर मार्केट वाला एलोवेरा जेल डाला है। वन टीस्पून बहुत है, क्योंकि अभी हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट भी बाकी है दोस्तों। तो यहाँ पर मैंने वन टीस्पून एलोवेरा जेल डाला और अब आपने इसमें डालना है दही। जी हाँ, कर्ड आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छा है, क्योंकि कर्ड मैंने क्यों डाला, ये आपके बालों को एकदम स्मूथ बनाएगा, फिनिश करेगा। एलोवेरा जेल तो करता ही करता है, साथ में ये भी करता है। आप दोनों में से कोई एक डाल सकते हो, दोनों ही डाल सकते हो, इससे कोई भी इशू नहीं है। ये आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं देगा। ये जो मैंने कर्ड डाला है ये आपके बालों की जो भी डैंड्रफ की प्रॉब्लम है वो दूर करेगा, आपके बालों को सिल्की स्मूथ बनाएगा, शाइन लाएगा आपके बालों पर नई तरह की।
तो इन सबको डालने के बाद आपको अच्छी तरह से कर देना है मिक्स मिक्स मिक्स। तो देखिए, ये मैंने कर दिया अच्छी तरह से मिक्स। अब हमारा पूरा पेस्ट रेडी है अपने बालों पर लगाने के लिए और ये आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि हाँ आपको इसका रिज़ल्ट कितने दिनों में मिला। तो दोस्तों, इसको आपने यूज़ करना है वीक में दो से तीन बार। तो आपने इसको रेगुलर यूज़ करना है तो ही आपके बालों में वन मंथ के अंदर अंदर बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपके जितने भी बाल सफ़ेद हैं, जितने भी बालों की प्रॉब्लम है, सभी दूर हो जाएगी। ये आपके बालों को जड़ से मज़बूत बनाने के साथ ही साथ काला करेगा, घना करेगा, लंबा करेगा, डैंड्रफ की प्रॉब्लम को दूर करेगा और आपके बालों को बनाएगा जड़ से मज़बूत। तो इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने लिया है टूथब्रश। अगर आपके पास हेयर ड्राई वाला ब्रश है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर मैंने ईजी से ईज़िली इसको लगाने के लिए टूथब्रश का यूज़ किया है। तो यहाँ पे टूथब्रश की हेल्प से आपने अच्छी तरह से अपने बालों को कोट कर लेना है। जहाँ भी आपके बाल सफ़ेद है, वहाँ पे आप इसको थोड़ी डबल लेयर लगाइए ताकि आपके बालों को अच्छी तरह से कलर दे पाए और अपने बालों को, पूरे बालों को कोट कर लेना है लेंथ तक, नीचे तक अपने बालों को कोट कर लीजिए क्योंकि हमने जो इसमें एलोवेरा दही डाली है ना, वो आपके पूरे बालों पर सिरे से लेकर लेंथ तक अच्छी तरह से कोट होकर आपके बालों पर एक अलग ही तरह की शाइन देगा, नरिश करेगा आपके बालों को ए टू जेड तरीके से और बहुत ही अच्छी शाइन आएगी। साथ ही साथ आपके बाल काले होंगे, घने होंगे, लंबे होंगे, मज़बूत होंगे जड़ से। तो ये आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसको आपने एक से दो घंटे तक रहन देना है। आपने इसको आराम से रहने दीजिए, आप चाहे तो शावर कैप पहन लीजिए। उसके बाद आपने कर लेना है हेयर वॉश और जब आप हेयर वॉश करोगे तो आपने नॉर्मल पानी से करना है, शैम्पू का यूज़ नहीं करना है। और जब आपके बाल सूख जाए तो आपने ऑयल लगा लेना है। अपने बालों पर अच्छी तरह से मसाज कर लेनी है क्योंकि हमने इससे मेहंदी डाली है तो वही मैटर आपने यूज़ करना है। और अगर आप ऑयलिंग करोगे तो आप हेयर वॉश कर सकती हो, नो इशू। तो आपने यहाँ पर इसको लगाने के बाद, हेयर वॉश करने के बाद, अपने बालों को अच्छी तरह से सुखाने के बाद आपने ऑयलिंग करनी है और फिर नेक्स्ट डे अपने बालों पर शैम्पू करना है। आप कोई भी हर्बल शैम्पू यूज़ कर सकते हो, अपना फेवरेट, इसमें कोई भी इशू नहीं है। तो आपने ये कीजिए और मुझे कमेंट करके फटाफट से बताइए कि आपको कैसी लगी आज की ये रेमेडी और आपको इसका ये रेमेडी आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे साथ इसका फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा अपनी फैमिली, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, सारे सोशल मीडिया में जहाँ भी आप कर सकते हो ज़रूर शेयर कीजिए और लाइक दीजिए भर भर के। मुझे लाइक तो चाहिए चाहिए तो जल्दी जल्दी से आप लाइक भी कीजिए और न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए विद बेल आइकन ताकि मैं अगर कोई भी वीडियो डालूँ तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाए। तो चलिए मिलते हैं आपसे न्यू अच्छी इफेक्टिव नेचुरल रेमेडी के साथ। Till then take care and thanks so much guys for watching this video. Bye bye.